नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सिक्स की NCERT Geography के महत्वपूर्ण प्रश्नों को व्याख्या के साथ में लेकर के आया हूं, जिसमें आज हम चैप्टर फोर के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। और आज के इस चैप्टर का नाम है मानचित्र। अर्थात मानचित्र के विषय में काफी सारे ऐसे प्रश्न हैं जो हमको आने चाहिए। आज पूरे सात प्रश्न हैं जिनको हम देखेंगे और ये सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। जब हम मानचित्र में कोई काम करते हैं और हमको ये प्रश्न नहीं पता होते तो काफी तकलीफ होती है, काफी प्रॉब्लम होती है। लेकिन जब हमको ये प्रश्न पता होते हैं तो हमको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती और अक्सर ऐसे इनमें से कोई ना कोई प्रश्न आ ही जाता है। तो हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC 2020 की प्रीलिम परीक्षा के लिए एक स्पेशल तरीके से NCERT को क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की जो NCERT इसके महत्वपूर्ण प्रश्नों को व्याख्या के साथ में समझाया जा रहा है, जिसमें हम क्लास सिक्स की NCERT हिस्ट्री को कंप्लीट कर चुके हैं और ज्योग्राफी में चैप्टर वन से लेकर के थ्री तक के वीडियोस आ चुके हैं। हालांकि जो चैप्टर फोर है ये थोड़ा सा लेट आ रहा है, लेकिन अब आपको पर डे एक proper way में चैप्टर्स मिला करेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस चैप्टर को। इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और साथ ही साथ हमारे Videos को शेयर अवश्य कर दिया करें, जिससे कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे Videos पहुंच सकें। और आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है कि जिन लोगों को NCERT के नोट्स चाहिए हैं वो हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके NCERT के नोट्स को ले सकते हैं। WhatsApp number description box में दिया गया है, आप वहां से जाकर के हमको मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है कि जब बहुत सारे मानचित्रों को एक साथ रख दिया जाता है तो वह क्या बन जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका उत्तर यहाँ पर है ऑप्शन सी अर्थात एटलस। एटलस का प्रयोग सभी UPSC एस्पिरेंट करते हैं, अधिकतर जो क्रैक कर जाते हैं उन लोगों को इसके विषय में बहुत जानकारियां होती हैं। तो एटलस एक ऐसी चीज है जिसके विषय में हमको जानना चाहिए, ये होता क्या है, ठीक है। तो इसको व्याख्या के साथ में हम यहाँ पर जानते हैं। दिया जा रहा है कि कुछ मानचित्र एक छोटे क्षेत्र को एवं कुछ तथ्यों को दर्शाते हैं, ठीक है। अब दूसरे जो मानचित्र होते हैं वो कुछ एक बड़ी किताब की तरह तथ्य हो सकते हैं, ठीक है। अब जब कुछ मानचित्र, बहुत से मानचित्रों को एक साथ रख दिया जाता है तब वह एटलस बन जाता है। आप लोगों ने एटलस को देखा होगा, जब एटलस में आप देखेंगे तो उसमें कई सारे मानचित्र को लगाया जाता है एक के बाद एक में, ठीक है। तो एटलस जो होते हैं ये विभिन्न प्रकार के अलग-अलग पैमाने से खींची गई मापों पर आधारित होते हैं। मानचित्रों से ग्लोब की अपेक्षा हमें जानकारी अधिक मिलती है। अब आप ग्लोब जब देखेंगे तो ग्लोब गोल होता है और इसमें छोटी मात्रा मतलब काफ़ी सारी चीज़ें एक छोटी सी ग्लोब में दी हुई होती हैं। अब मानचित्र को आप क्या कर सकते हैं, एक शहर का भी मानचित्र बना सकते हैं, ठीक है, एक गाँव का भी बना सकते हैं, आप चाहें तो एक पूरे देश का मानचित्र बना सकते हैं। लेकिन ग्लोब में क्या होगा, ग्लोब में आपको पूरी पृथ्वी का ही मानचित्र मिलेगा। तो अगर देखा जाए तो ग्लोब की अपेक्षा जो मानचित्र है इसमें हमको अधिक जानकारी प्राप्त होती है। चलिए देखते हैं दूसरे प्रश्न को। अब आप लोग उत्तर देने की कोशिश किया करें, बहुत ही सरल प्रश्न है।
प्रश्न नंबर दो पूछा जा रहा है कि भौतिक मानचित्र में निम्नलिखित में से किन चीजों को देखा जाता है? ऑप्शन ए मैदान, ऑप्शन बी नदियों, ऑप्शन सी पर्वतों, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका आंसर अगर आप लोग देते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसमें ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ये एक परिभाषा के रूप में आप सभी लोगों से पूछी जा सकती है। पृथ्वी की प्राकृतिक, पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों जैसे कि पर्वतों, पठारों, मैदानों, नदियों, महासागरों इत्यादि को दर्शाने वाले जो मानचित्र होते हैं उनको कहा जाता है भौतिक या फिर उच्चावच मानचित्र कहा जाता है। ठीक है, जो, जो पृथ्वी के मैदानी क्षेत्र हैं या फिर पर्वतीय क्षेत्र हैं या फिर जो नदियां हैं, पठार हैं, महासागर हैं, इन सभी चीज़ों को जिस मानचित्र में दर्शाया जाता है हम उसको या तो भौतिक मानचित्र कहते हैं या तो फिर उसको हम उच्चावच मानचित्र कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आप सभी लोगों को ये सारे प्रश्न आने ही चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीन दिया जा रहा है कि राज्यों, नगरों, शहरों तथा गांवों और विश्व के विभिन्न देशों व राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्र को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए भौतिक मानचित्र, option B atlas, option C राजनीतिक मानचित्र, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ये भी आपको एक परिभाषा के रूप में पूछी जा सकती है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राज्यों, नगरों, शहरों, गांवों और विश्व के विभिन्न जो देश हैं, जो राज्य हैं और उनकी जो सीमाएं हैं, इन सभी को जिस मानचित्र में दर्शाया जाता है उसको कहते हैं राजनैतिक मानचित्र। और जिस मानचित्र में हम भौगोलिक चीजों को दर्शाते हैं, जैसे कि पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियां हैं, ठीक है, जिसमें आपको मिलता है पर्वत है, पठार है, मैदानी है, मैदानी क्षेत्र है, नदियां हैं, जिनमें इन चीजों को दर्शाया जाता है उनको कहते हैं हम लोग क्या कहते हैं, भौतिक या फिर उच्चावच मानचित्र। और जिनमें इन चीजों को दर्शाया जाता है जैसे कि राज्य है, नगर है, इसके बाद में शहर है, गांव है, उस मानचित्र को कहते हैं हम लोग राजनैतिक मानचित्र, ठीक है, राजनीतिक मानचित्र। तो इन दोनों में क्या अंतर ये आप लोग समझ चुके हैं, इसलिए मैंने इन दोनों को पास में रख लिया था। एक ये प्रश्न है और एक ये प्रश्न, दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसको आपको आना चाहिए। अगर आप किसी क्षेत्र का मानचित्र लेने जाते हैं तो आपको उसको बताना होगा कि आप भौतिक मानचित्र लेना चाहते हैं या फिर आप राजनीतिक मानचित्र लेना चाहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। क्वेश्चन नंबर चार पूछा जा रहा है कि थीमेटिक मानचित्र में किसे किसे शामिल किया जाता है। ऑप्शन ए रेलवे मानचित्र, ऑप्शन बी वर्षा मानचित्र, ऑप्शन सी उद्योग मानचित्र और ऑप्शन डी उपरोक्त तो सभी। यह है थीमेटिक मानचित्र और इसमें किस किस चीज को शामिल किया जाता है। चलिए जल्दी से इसका उत्तर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, हमें आपके उत्तर का इंतजार रहता है। अगर आप लोग उत्तर देते हैं तो ये समझिएगा कि आप लोग तैयारी को बहुत ही अच्छे से कर रहे हैं और एक उत्तर देने से आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई होता है। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसमें ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात उपरोक्त तो सभी।
व्याख्या के साथ में इस प्रश्न को देखना अत्यंत अच्छा लगेगा, तो इसको उसको व्याख्या के साथ भी देख लेते हैं। कुछ मानचित्र हमें विशेष जानकारियां प्रदान करते हैं, ये तो हम आप सभी लोग जानते हैं। जैसे कि ये सड़क मानचित्र है, वर्षा मानचित्र है, ठीक है, रेलवे मानचित्र है। इसके साथ साथ उद्योग का विवरण देने वाले जो मानचित्र होते हैं, ये सभी मानचित्र, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सड़क है, वर्षा है, रेलवे है, उद्योग है, इन सभी चीज़ों का जो विवरण देने वाले, विवरण दर्शाने वाले जो मानचित्र होते हैं उनको कहते हैं थीमेटिक मानचित्र। ठीक है, इस प्रकार के मानचित्रों को हम थीमेटिक मानचित्र कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। तो पांचवा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूछा जा रहा है कि मानचित्र के संदर्भ में किस किन दिशाओं किन दिशाओं को प्रधान दिग्बिंदु कहा जाता है। ऑप्शन ए उत्तर, ऑप्शन बी दक्षिण, ऑप्शन सी पूर्व और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी अर्थात उपरोक्त सभी। अब इसको आप लोग व्याख्या के साथ में समझ लीजिएगा। मानचित्र में चार प्रमुख दिशाएं होती हैं, ठीक है, चार मुख्य दिशाएं होती हैं जो कि है उत्तर, दक्षिण, पूर्व तथा पश्चिम। आप सभी लोग जानते हैं पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये चार जो दिशाएं हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। अब ये, ये जो दिशाएं होती हैं इनको कहा जाता है प्रधान दिग्बिंदु, ठीक है। अब इनके बीच में चार दिशाएं और होती हैं, एक उत्तर पूर्व हो गई, ठीक है, उत्तर और पूर्व के बीच वाली उत्तर पूर्व। अब एक हो गई दक्षिण पूर्व अर्थात दक्षिण और पूर्व के बीच वाली दक्षिण पूर्व। अब एक हो गई आपकी दक्षिण पश्चिम, दक्षिण और पश्चिम, तो दक्षिण, ये दक्षिण होगा, ठीक है, एक हो गई दक्षिण और एक है ये पश्चिम, तो एक हो गई दक्षिण पश्चिम ये वाली बीच वाली, और एक हो गई उत्तर पश्चिम अर्थात ये वाली। तो ये चार दिशाएं, चार कोने, और ये हो गए चार आपकी दिशाएं। ये जो चार दिशाएं होंगी पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये क्या ये क्या कहलाएंगी? ये कहलाएंगी आपकी प्रधान दिग्बिंदु। और जो ये बीच वाली चार दिशाएं होती हैं ये अन्य चार दिशाएं होती हैं, ठीक है। अब इन बीच वाली दिशाओं की मदद से हम किसी भी स्थान की सही स्थिति का पता लगा सकते हैं। जैसे कि आप कहीं मान लीजिए कि खड़े हैं, ठीक है, और आपको बताना है कि मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, किसी व्यक्ति को बताना है, फिर कहीं जाना है। ये अगर आपको इसको समझना है तो आप क्लास सिक्स की NCERT की समरी को देखिएगा, जिसका मैं वीडियो बना चुका हूँ पहले से और हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा। क्लास सिक्स से लेकर के एट तक की जो NCERT है इसको समरी को पढ़ाया गया है। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो अवश्य पढ़िएगा। इसमें क्या है कि मैंने डिटेल में सारी चीज़ों को बताया है। अब इसको यहाँ पर बात आ ही गई है तो समझ लीजिएगा कि मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और आपको बताना है कि मैं किसी कोई व्यक्ति यहाँ पर खड़ा है, आपको बताना है कि मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, आपको आना है, ठीक है। अब ये क्या हो गया, ये तो हो गया आपका पूर्व और ये हो गया आपका पश्चिम। ये मान लीजिए हो गया उत्तर, ये हो गया दक्षिण। तो आपको क्या बताना है, मैं ये अगर पूर्व है, ये पश्चिम, ये है दक्षिण, ठीक है। तो आपको बोलना है कि मैं पूर्व और दक्षिण में खड़ा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको बताना होगा, ठीक है। तो वहां पर पहुंच जाइए। चार जो मुख्य होंगे वो होते हैं बीच वाली दिशाएं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूछा जा रहा है कि जिन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में अंतरराष्ट्रीय सहमति हो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए दिशा प्रतीक, ऑप्शन बी रूढ़ प्रतीक, ऑप्शन सी दिग्बिंदु, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात रूढ़ प्रतीक। ओके, तो आइए इसको हम व्याख्या के साथ में देख लेते हैं, थोड़ा सा ये अधिक महत्वपूर्ण है और इसको जानना भी अति उत्तम रहेगा। ठीक है, तो दिया जा रहा है कि मानचित्र के तीन घटक होते हैं, पहला होता है दिशा, दूसरा होता है दूरी और तीसरा होता है प्रतीक। ठीक है, दीरा, दिशा, दूरी और प्रतीक, ठीक है, ये तीन घटक होते हैं मानचित्र के। अब प्रतीक मानचित्र का प्रमुख जो है तीसरा प्रमुख घटक होता है, जो प्रतीक होता है, ये ये क्या होता है, मानचित्र का तीसरा बहुत ही प्रमुख घटक होता है। आपको कहीं जाएंगे, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ की भाषा कोई और है इंडिया की, और आप चीन में जाएंगे तो वहाँ की भाषा कोई और होगी। अब वहाँ पर कुछ भी लिखा होगा तो आप तो समझ पाएंगे नहीं, तो वहाँ पर प्रतीकों के हिसाब से आप समझेंगे। ठीक है, अर्थात चिन्ह के हिसाब से प्रतीकों के इस्तेमाल के द्वारा मानचित्र को आसानी से खींचा जा सकता है तथा इसका अध्ययन करना भी आसान होता है। ठीक है, अब आप अगर हर चीज में लिखेंगे तो आप तो नहीं कर पाएंगे ना। प्रतीकों के माध्यम से क्या होता है कि जो मानचित्र होता है उसको बना पाना सरल होता है और उसमें हर एक चीज को दर्शा पाना सरल होता है, उसका अध्ययन करना पाना, कर पाना भी सरल होता है। ठीक है, अब इसके विषय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट ये दिया गया है, इसको आप लोग समझ लीजिएगा। मानचित्र की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे प्रतीक कहते हैं। ठीक है, एक विश्व मानचित्र की एक विश्वव्यापी भाषा होती है। प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतरराष्ट्रीय सहमति है जिसे इन्हें हम रूढ़ प्रतीक कहा जाता है। ठीक है, इन्हें रूढ़ प्रतीक कहा जाता है। किसी भी मानचित्र पर वास्तविक आकार एवं प्रकार की विभिन्न आकृतियों जैसे कि भवनों, सड़कों, वृक्षों, रेल की पटरियों या फिर कुएं को दिखाना बहुत ही संभव नहीं हो पाता है। मान लीजिए कि आपने इतना बड़ा मानचित्र बनाया और उसमें अगर दे, आप देखेंगे 200 इतने बीच में अगर आपके कुएं हैं, अब आप 200 कुएं बनाएंगे तो थोड़ी ना काम चलेगा। अब आपने क्या किया, एक पॉइंट ऐसा रख दिया और कह दिया कि ये जो पॉइंट है ये कुएं का है। अब आप पॉइंट तो 200 बना लेंगे ना यहाँ पर। तो इस प्रकार से प्रतीक लगा पाना सरल होता है, बल्कि अगर उसकी जगह पर आप वो पूरा चित्र बनाएंगे तो सरल नहीं होता है। ठीक है, इसीलिए वे निश्चित अक्षरों, छायाओं, रंगों या फिर चिन्हों तथा रेखाओं का रेखाओं का उपयोग करके दर्शाए जाते हैं। ये प्रतीक कम स्थान में अधिक जानकारी प्रदान करते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ऐसे प्रश्न हमको आना भी चाहिए। दिया जा रहा है कि सातवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन या फिर कौन से कथन सत्य हैं? ऑप्शन ए अर्थात पहला कथन, जो मानचित्र पैमाने पर आधारित न होकर याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होते हैं उन्हें रेखाचित्र मान रेखा चित्र मानचित्र कहते हैं। दूसरा कथन दिया जा रहा है, एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र खाका कहलाता है। इन दोनों कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए और बी अर्थात जो दो कथन दिए जा रहे दोनों ही कथन सत्य हैं। अब इसको समझ लीजिएगा, एक और दो दोनों कथन सत्य हैं। रेखा चित्र मानचित्र के अंतर्गत कच्चे आरेख को बिना पैमाने की सहायता से खींचा जाता है, जो कि याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होता है। ठीक है, अब इसके विषय में थोड़ी सी जानकारी और है, इसको भी समझ लीजिएगा। एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र खाका कहलाता है, अतः दोनों कथन सत्य हैं। अभी खाका क्या होता है इसके विषय में थोड़ी सी जानकारी और ले लीजिएगा, क्योंकि खाका ये बहुत थोड़ा सा महत्वपूर्ण है। देखिए जो मानचित्र होता है वो कुछ बड़े क्षेत्र का बनाया जाता है, लेकिन जो खाका होता है, आप लोगों ने सुना होगा कि इसका खाका तैयार करो जल्दी से, इसका खाका तैयार करो। खाका किसी कमरे का बनाया जाता है, किसी डिब्बे का बनाया जाता है, किसी हॉल का बनाया जाता है, लेकिन मानचित्र जो होता है वो पूरे घर का होता है। ठीक है, पूरे घर का होता है, पूरा शहर का होता है। अब आप मान लीजिएगा कि कोई कमरा है आपके पास और आपको इसका मानचित्र बनाना है, तो आप कमरे का तो मानचित्र नहीं बनाएंगे ना, आप इसका खाका बनाएंगे। ठीक है, कि इतनी दूरी पर ये, ये दीवार है, इतनी ये लंबी दीवार है, इतने में ये कोना, यहाँ पर अलमारी है आपकी, जो भी है, इसका खाका तैयार किया जाता है। ठीक है, और चलिए आगे बढ़ते हैं। आज की इस चैप्टर में इतना ही था। ओके, जिन लोगों को NCERT के नोट्स चाहिए हैं वो लोग हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके NCERT के नोट्स को ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर भी बता देता हूँ, eight five seven seven eight eight five nine three four. Okay, आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है और इस नंबर पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। ओके, आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करना होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।